बिस्मिल्ला रह्मान इर्रहीम असलावलेकुम यू आ लिस्निंग तो मौमसलीन इस्त में हम सीखेंगे कि एनलोग और डिजिटल सिगनल की डेफिनेशन देखते हैं उसके बाद सिखख अगर आप देखेंगे कि सिगनल कैसे इस टाइप क्यों होते हैं अनलोग सिगनल की डेफिनेशन सबसे पहले analog refers to something that is continuous in time यानि कि analog signal को हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि continuous time यानि कि इसका जो signal है वो break नहीं करता continuously चलता ही रहता है ठीक है यानि analog signal जो होता है वो continuously चलता है इसमें यानि कि break नहीं करता इसके बाद अगर digital signal हम देखें तो digital signal की क्या definition हो सकती है digital refers to something that is discrete यानि digital signal में जो भी यानि कि signal होगा वो discrete का मतलब होता है रुक रुक के चलना ठीक है तो जो signal होगा वो रुक रुक के चलेगा तो आप जब आपको मैं graph अब दिखाता हूँ next way तो आप देखना कि जो analog signal है उसका graph जो है वो continuously चलता है और जो detail signal होता है उसका graph जो है वो discrete तोर पर चलता है यानि discrete यानि रुक रुक के चलना continuously यानि के बगार रुक के चलना आप यहां पर देखें यह analog signal का graph है तो देखा आपने जो analog signal थे वो यानि के आपको graph में नजर ही आ रहा है एक रुक रुक के चलर रहारा तो यहां से बहुता होता है signal तो यह कहीं पर प्रेक नहीं करता है जिए चलता ही रहता है तो इससे हम बोलते है एक प्रेख अनियुन्यूज इसे बहुता है वो continuously चलता है और धिर यहां पर अगे वो रोखता नहीं है वो तो यह दिला सिगनल तो अब हम एक ख्ञांपल देखते हैं 20 और फिर देखते हैं, और डिचिल सिर्णल में फरक कहा है, यहां पर देखें, data can be analog or digital, यानि data digital हो सकता है, और अलोग हो सकता है, तो हम चैक करते हैं, example से, example of analog data, human voice, यानि अगर कोई भी आदमी बोल रहा होता है, तो उसको हम analog data कहते है, ठीक है, When some body speaks a continuous wave is greeted in the air यानि जब कोई बोलता है तो उसकी जो waves है हुआ में को इसकी waves create होती है और और को continuously होती है रुकती नहीं रुक रुक के नहीं चलती जस्थ हावाद हम बोलता है हम किसी को बूलता है और आथ हमारी फुरॉण पहुँच जाती है यह नहीं जोता के पहले मैंने बुलाया किसी को तो पहले पहले पहुंचे हैंग कुछ बात पहुंचे हैं यह यह continuously पहुंचती है तो this can be captured by microphone and converted to analog signal जो microphone होता है वो हमारा अगर हम किसी को call कर रहे है जो voice code कर रहे है तो जो microphone होता है ये इसे analog signal में change कर देता है हमारी voice को इसी तरह हम एक digital example देते है digital signal digital data is data stored in memory of a computer in form of one zero जैने digital data होता है वो memory में computer के store होता है और वान जीरो फो में होता है it is usually convert to a digital signal when it is transferred from one position to other inside outside तर यानि अगर हम उस जो computer में data पढ़ा है वान जीरो में अगर उसको computer में जगा से जगा से जगा से जगा से पोसेशन पे बेजते हैं तो फिर भी digital signal create होती है तो आपको पता चल गया होगा कि जो digital signal है वो क्या होता है analog signal क्या होता है और digital signal की हमने example से भी विजात ही है कि digital analog signal में क्या difference है तो आई होप कि आपको इस लेक्स तरीए समझाई होगी नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मिलेंगे तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा अलाफिस